हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस लाइव सेशंस में। मैं अमरजीत प्रसाद। आज के इस सेशंस में हम लोग झारखंड टेट यानी JTET के रिगार्डिंग जो है मैथ और साइंस टीचर्स के अंतर्गत आने वाले सब्जेक्ट्स मैथमेटिक्स पर डिस्कस करेंगे। और इसके अंतर्गत आज हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का तीसरा क्लास पर डिस्कस करेंगे, जिसमें कि ग्रेगरी सीरीज के बारे में आज चर्चा करेंगे। तो एक बार आप लोग यहाँ पर कंफर्म कर दें कि आप लोगों को ऑडियो, वीडियो और पीपीटी सारे क्लियर हैं। बाकी जो अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा दे ताकि आने वाले क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। तो आज का जो है सेशंस हमारा सेशन नंबर तीन है और ट्रिग्नोमेट्री के रिगार्डिंग। यह topics one six to eight math science teachers के रिगार्डिंग जो है आपके पेपर फोर में दिए गए हैं। जो भी छात्र पांच सब्जेक्ट में से जो तीन सब्जेक्ट रखे हैं जिनके अंतर्गत मैथ्स रखे हैं, तो वो इस इसके लिए जो है ये यूजफुल है। के साथ ही साथ और टीजीटी आने वाले जो वैकेंसी आपका टीजीटी उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो है यह कोर्स काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज के सेशंस को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, जो कंप्लीट कोर्स में ज्वाइन करना चाहते हैं six to eight math science, और वो कोर्सेस में ज्वाइन कर सकते हैं। ये लाइव बैचेज जो है इसके प्रारंभ हैं और एक न्यू बैच जो है आपका प्रारंभ हुआ है जो कि दो चार दिन हो रहे हैं अभी। तो आप इनरोल्स करके आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। अगर हम फीस स्ट्रक्चर्स की बात करें तो अभी six to eight math science के रिगार्डिंग जो है आपका स्पेशल ऑफर के तहत छः हज़ार आठ सौ रुपये पड़ रहे हैं, सिक्स हंड्रेड छः हज़ार आठ सौ। वहीं वन टू फाइव में अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये अट्ठाईस सौ रुपया पड़ रहा है। इनमें इनरोल्स करने के लिए Swaroop learning app Google Play से डाउनलोड करना है या फिर ऑलरेडी डाउनलोड है तो स्टोर में जाकर और JTET सेक्शंस में जाकर जो है यानी JTET या फिर सहायक आचार्य सेक्शंस में जाकर और मैथ साइंस के कोर्सेज पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं, या फिर आपके स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है इन पर कांटेक्ट करके भी आप सारी जानकारियाँ और रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो चलिए अब आते हैं हम लोग अपने टॉपिक्स पे, जो कि है हमारा आज का टॉपिक ग्रेगरी सीरीज। देखिए ग्रेगरी सीरीज यह एक इनफाइनाइट सीरीज को रिप्रेजेंट करता है और उसी के बारे में यहाँ पर हमें डिस्कस करना है। तो देखिए इसका स्टेटमेंट क्या कहता है और क्या जो है वो ग्रेगरी सीरीज है। देखिए सिंपल सा हम लोग यहाँ पर ये देखते हैं कि अगर थीटा हम लें और थीटा जो है वो माइनस पाई बाई फोर से पाई बाई फोर के बीच अगर लाई करता है तो उस केसेस में थीटा का जो वैल्यू होता है वह कुछ इस प्रकार से होता है, tan theta minus one by three tan cube theta plus one by five tan five theta minus one by seven tan raise to the power seven theta plus dot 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 infinite. तो देखिए इसी सीरीज को हम लोग ग्रेगोरी सीरीज कहते हैं, इज ग्रेगोरी सीरीज। यह एक इनफाइनाइट सीरीज को रिप्रेजेंट करता है। तो यूजफुल इनफाइनाइट सीरीज को ही जो है हम लोग यहाँ पर ग्रेगोरी सीरीज कहते हैं और इसके अंतर्गत डिफरेंट प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। तो आज हम क्वेश्चंस पर भी डिस्कस करेंगे। अब देखिए ये वैल्यू कैसे आता है, अगर हमारा थीटा जो है वो लाई कर रहा है pi by minus pi by four से पाई बाई फोर के बीच में, तो और थीटा का जो वैल्यू होता है वो ये किस प्रकार से आता है। हम थोड़ी सी यहाँ पर थोड़ा सा जो है वो प्रूफमेंट है, तो प्रूफमेंट से भी जो है हमें बहुत सारी चीज़ें जानने और देखने को मिल जाती है। तो उस सापेक्ष में हम यहाँ पर अगर चर्चा करते हैं कि इसका हम प्रूफ कैसे करें, तो देखिए अगर हम प्रूफ इसका करते हैं तो सबसे पहले one plus i tan theta, हम इसे पहले ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, चूँकि हम ट्रिग्नोमेट्री के अंतर्गत आ रहे हैं और जिसमें कि De Moivre's theorems and it applications तथा कम्प्लेक्स आर्गूमेंट के रिगार्डिंग डिस्कस किए हुए हैं। तो अगर हम कम्प्लेक्स आर्गूमेंट्स के रिगार्डिंग ही देखें तो हम अगर यहाँ पर one plus i tan theta अगर लिखते हैं, इसको किस रूप में हम रिप्रेजेंट कर पाते हैं, तो वन प्लस आई और टेन थीटा को हम साइन थीटा और कॉस थीटा में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका sine theta upon cos theta. अब देखिए यहाँ से अगर हम इनको सॉल्व करते हैं तो यहाँ से हो जाएगा ये कॉस थीटा, ये एलसीएम लेंगे तो cos theta plus i sine theta और डिवाइडेड बाई कॉस थीटा। अब नाउ आप लोगों ने पढ़ा e raise to the power i theta, exponential form में अगर हम साइन और कॉस को देखें तो e raise to the power i theta क्या होता है, e raise to the power i theta जो है वो आपका cos theta plus i sine theta होता है। इसका जिक्र हमने पहले के क्लासेस में क्लास वन और क्लास टू में ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। तो यहाँ से जो है आपका यानी ये जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ये ई आई थीटा, और ये अगर कॉस थीटा है तो इसे हम सेक लिख सकते हैं, वन बाई कॉस है तो यहाँ पर आपका सेक थीटा हो जाएगा। तो देखिए one plus i tan theta equals to e raise to the power i theta into sec theta के रूप में जो है हमने इसे रिप्रेजेंट किया। अब नाउ आगे क्या करेंगे, तो अब यहाँ पर दोनों साइड जो है वो हम लॉग ले लेंगे। अब देखिए यहाँ पर one plus i tan theta है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा log one plus i tan theta, this will be log e raise to the power i theta into sec theta. हो गया यहाँ से। अब देखिए अगर हम बेसिक एक्सपोनेंशियल्स के बेसिक रूल्स को देखें तो उसके तहत जो है हम इसे कैसे लिख सकते हैं, इसको log e raise to the power i theta, और चूँकि ये मल्टीप्लाई है तो प्लस हो जाएगा log sec theta, इतना लिख सकते हैं। ठीक है, हम लोग इतना जो है यहाँ पर लिख सकते हैं। अब नाउ ये तो आपका यहाँ पर log one plus i tan theta तो रहा ही रहा। अब नाउ यहाँ से अगर हम log e raise to the power i theta है तो log और e exponential ये कैंसिल हो जाएगा, हमारा बचेगा क्या i theta, i theta plus log sec theta. हम इसको जो है इधर ले आए हैं, इसको अगर इधर ले जाएंगे तो हमें फिर साइन चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम सारे पोर्शंस को इधर उधर कर रहे हैं। और इतना बराबर हो जाएगा log one plus i tan theta. ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई। अब देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे, ये i theta plus log sec theta तो रहेगा ही रहेगा, अब इसको हम एक्सपेंड कर देंगे। Log one plus i tan theta का एक्सपेंशन क्या होता है, तो अभी देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका आई थीटा और plus log sec theta this will be, अब log one plus i theta को जो है वो एक्सपेंशन हम इस प्रकार से कर सकते हैं, I tan theta minus I यानी one by two into I और tan raise to the power two, फिर plus one by three I और tan raise to the tan theta into tan theta का होल पावर थ्री। अब ये सीक्वेंस एज it is जो है वो आगे बढ़ता जाएगा, minus one by four I और टेन थीटा का पावर फोर, फिर ये वो प्लस वन बाई फाइव, हम डॉट डॉट कर देते हैं, ये आगे तक हमारा चलता जाएगा। अब नाउ यहाँ पर देखिए हमारा एक इमेजिनरी पार्ट है, दूसरा रियल पार्ट है, तो हमें किसका वैल्यू चाहिए था, थीटा का वैल्यू चाहिए था। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं ताकि हमें और आसानी हो जाए। तो यहाँ पर देखिए ये आई हो तो रहेगा ही, यहाँ पर टेन थीटा हुआ, अब ये माइनस है तो देखिए आई का स्क्वायर, तो आई का स्क्वायर माइनस वन होता है, तो माइनस माइनस यहाँ क्या हो जाएगा, plus half tan square theta.
ये थीटा यहाँ पर होगा टेन स्क्वायर थीटा। अब देखिए आई का क्यूब है तो आई का क्यूब माइनस आई होता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस वन बाई थ्री आई और टेन क्यूब थीटा। फिर आई फोर ये प्लस वन होता है, है ना, आई फोर जो है वो प्लस वन होता है, तो यहाँ पर जो है वो माइनस वन बाई फोर और टेन फिर जो है वो फोर थीटा। फिर यहाँ पर जो है वो आई के पावर फाइव हो जाएगा, आई के पावर फाइव जो है वो आई होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा plus I ten raise to the power five theta and फिर minus dot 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 infinite तक जाएगा। तो अब नाउ अगर हम इसे रियल और इमेजनरी के फॉर्म में देख लें, ठीक है, अब यहाँ से अगर हम इक्वेटिंग करते हैं और यहाँ पर फाइव छूट गया है, आई बाई फाइव हो जाएगा। अब यहाँ पर हम रियल और इमेजनरी को इक्वेट करते हैं, जैसे हम आई थीटा को हम अगर इधर इक्वेट करते हैं, equating imaginary part in both side, I सिर्फ लिखिए ना, समझ में आ जाना चाहिए, I imaginary part in both side, तो देखिए हमें थीटा बराबर क्या हो जाएगा, तो आई आई तो हट जाएगा, इमेजनरी पार्ट में हम आई को जो है वो दोनों तरफ से इग्नोर किए हुए हैं, तो इमेजनरी पार्ट को हमें सिर्फ जो है वो इक्वेट करना है, तो थीटा बराबर टेन थीटा माइनस वन बटा three tan cube theta plus one by five tan raise to the power five theta and minus one by seven tan raise to the power ten seven theta plus dot dot dot. हमें इसी चीज़ को प्रूफ करना था जो कि हमने कर लिया। एक चीज़ यहाँ पर हमारे लिए एक तो ये स्टैंडर्ड फार्मूला जो है हमें ध्यान में रखना, यही तो ग्रेगरी सीरीज है। यहाँ पर एक एक्सपेंशन इसका जो है वो हमें मालूम हुआ, तो इन इस तरह से जो है हमने यहाँ पर देखा। अब अगर मान लीजिए कि थीटा, ठीक है, ये आपका जो है इक्वेशन वन हम अगर इसको मान लेते हैं तो ये ग्रेगरी सीरीज है। अब नाउ इसको हम अन्य और किस रूप में लिख सकते हैं, अगर हम टेन थीटा बराबर एक्स कर देते हैं, टेन थीटा बराबर एक्स कर देते हैं, तो यहाँ से जो है वो इम्प्लाइड है थीटा बराबर क्या हो जाएगा, थीटा बराबर टेन इनवर्स एक्स हो जाएगा।
अब नाउ यहाँ पर ये क्राइटेरिया आपको ध्यान रखना है कि जब x का जो वैल्यू है वो अब कहाँ से कहाँ लाई करेगा, क्योंकि theta minus pi by two से sorry minus pi by four से पाई बाई फोर के बीच अगर लाई करता है तो थीटा का एक्सपेंशन ये दिखाया गया ग्रेगरी सीरीज के तहत। लेकिन अगर हम x मान लेते हैं तो अब यहाँ पर tan minus one by minus pi by four minus one हो जाएगा, तो यानी कि अब जो है वो x का वैल्यू वो कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा, तो माइनस वन से, ठीक है, माइनस वन से अब प्लस वन तक। तो उस केसेस में अब टेन यूनिवर्स एक्स क्या हो जाएगा, तो टेन यूनिवर्स एक्स जो हो जाएगा वो आपका x minus one by three x cube plus one by five x five minus one by seven x seven और plus dot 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 two. तो ये हमारा दूसरा सबसे महत्वपूर्ण और यूजफुल सीरीज है ग्रेगरी सीरीज के अंतर्गत। तो इन दोनों पर आधारित बहुत सारे प्रॉब्लम पूछे जाते हैं और इन दोनों को ही हमें ध्यान में भी रखना है। डायरेक्ट भी आपको पूछा जा सकता है कि इनमें से ग्रेगरी सीरीज कौन सा है या फिर ग्रेगरी सीरीज में थीटा या एक्स का मान कित कहाँ से कहाँ तक लाई करता है। ये तो बेसिक क्वेश्चंस के अंतर्गत आते हैं जो कि आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। अब आगे आते हैं और इससे संबंधित कुछ प्रॉब्लम्स पर डिस्कस करते हैं कि कोई अगर प्रॉब्लम हमें दिया गया है तो हम कैसे जो है उसको सॉल्व करेंगे या फिर इवेलुएट्स करेंगे। तो सबसे पहले तो हम जो यहाँ पर इक्वेशंस यानी ग्रेगरी सीरीज दिया गया है, अब थीटा के जगह हम पाई बाई फोर अगर पुट कर देते हैं तो हमें क्या रिजल्ट मिलेगा उस पर चर्चा करते हैं। तो देखिए हम सबसे पहले तो ग्रेगरी सीरीज को लिख लेते हैं। थीटा बराबर जो है वो आपका होता है और tan theta minus one by three और tan cube theta plus one by five tan five theta minus one by seven tan seven theta और plus dot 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 two. अब यहाँ पर देखिए थीटा का जगह पे हम अगर पाई बाई फोर पुट कर देते हैं, ये कुछ केसेस स्पेशल केसेस देख रहे हैं जो कि हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अब हम यहाँ पर अगर पाई बाई फोर कर दिए, ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम पाई बाई फोर कर देते हैं तो हमें आ, क्या रिजल्ट मिलता है। तो अब देखिए यहाँ पर पाई बाई फोर कर रहे हैं तो हमें क्या रिजल्ट मिलेगा हम उस पर डिस्कस करते हैं। तो अब थीटा की जगह पाई बाई फोर पुट कर दे रहे हैं, तो पाई बाई फोर बराबर टेन पाई बाई फोर यानी ten nine ten pi by four यानी टेन जो वो फोर्टी फाइव क्या होता है, वन होता है, माइनस वन बाई थ्री, क्योंकि अब इधर जो है जितने भी है हमारा उस सब का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो उस केसेस में हमारे पास जो रिजल्ट आ रहा है वो क्या आ रहा है, one plus one by three plus one by five plus यहाँ पर माइनस हो जाएगा, माइनस वन बाई सेवन, फिर प्लस वन बाई नाइन, फिर minus one by eleven plus dot dot dot. अगर हमें आ, कुछ भी चीज़ें ना दी जाए, आपको सिर्फ ये आ, जो है वो ऑप्शंस में रहें, जैसे कि क्वेश्चंस हम आ, लिखते हैं evaluate one minus one by three plus one by five minus one by seven plus one by nine minus one by eleven to infinite. तो then what will be the which option will be correct, A B और सी और डी, जिसमें ए जो है आपका पाई है, बी में पाई बाई टू है, सी में पाई बाई फोर है, डी में है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर पाई बाई फोर। तो देखिए ग्रेगोरी सीरीज अगर हम ध्यान में रखते हैं, थीटा का वैल्यू जो है वो जो इन्फानाइट सीरीज में जो रिप्रेजेंट होता है, अगर हमें वो दिमाग में है तो हम आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर बेनिफिट्स हैं। अब उसी तरह से अगर हमें पाई बाई एट कर दिया जाए, हमने क्या किया, पाई बाई एट किया तो हमने वन बाई टू से जो है वो मल्टीप्लाई किया सारे में, तब यहाँ पर भी हम क्या कर देंगे वन बाई टू कर सकते हैं, और ये हो जाएगा one minus one by three plus one by five minus one by seven plus one by nine, इस तरह से ये आपका इन्फानाइट तक जाएगा। तो अब यहाँ पर अगर हमें पाई का वैल्यू पूछे, पाई बाई फोर का वैल्यू पूछे, या इन विच कोई भी वैल्यू अगर पाई के सापेक्ष में पूछा जाए, हम इस कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखकर हम आंसर कर सकते हैं। अब नाउ इस तरह के क्वेश्चंस में विभिन्न वेरिएशंस यहाँ पर देखने को होता है और उन क्वेश्चंस को बनाना काफ़ी आसान होता है, बशर्ते हम उनमें से क्या कॉमन निकालना है, क्या ऐड करना है, ये अगर जान जाते हैं। ये जानने के लिए हमें बेसिक हमें जो है वो इसके लिए प्रैक्टिस ज़्यादा करने होंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं और प्रैक्टिस करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, evaluate one minus one upon three into three plus one upon five is to three का square minus one upon one upon seven into और थ्री का square plus dot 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 to infinite है। तो अब यहाँ पर हमें uh, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है कि कैसे सॉल्व करेंगे। तो नाउ अब देखिए यहाँ पर हम अगर सीरीज को देखते हैं तो मुख्य रूप से किस तरह से ये सीरीज को आइडेंटिफाई किया गया ये देखना है। तो सिंपल सा आप देखिए यहाँ पर आ, ये वन है, ये minus one by three into three यानी थ्री का स्क्वायर है, फिर थ्री का यहाँ पर भी स्क्वायर है, लेकिन फाइव के साथ गुणा किया हुआ है। हम तो इतना जानते हैं कि अगर पाई बाई फोर हो जाए थीटा की जगह, जो ग्रेगरी सीरीज हमने पढ़ा उसमें अगर थीटा का वैल्यू पाई बाई फोर हो जाए तो हमारा जो इवेल्युएशंस होता है वह one minus one by three plus one by five. तो अगर हम उस सीक्वेंस में अगर हम इसे ढाल पाते तो हमारे लिए बेनिफिट्स होगा। लेकिन एक केसेस यहाँ पर है कि अगर हम रूट थ्री अगर हम रूट थ्री को जो है वो बाहर करते हैं तो यहाँ से हमें क्या क्या प्राप्त होगी उस पर विचार करते हैं कि अगर रूट थ्री को हम बाहर करते हैं तो रूट थ्री को बाहर करने पर हमारे पास वन बाई रूट थ्री यहाँ पर आ जाएगा, है ना। क्योंकि हम रूट थ्री बाहर किए हैं तो जितने भी नीचे का पोर्शंस है उनमें सभी में रूट थ्री को हमें मल्टीप्लाई करना होगा, इससे हमें क्या रिजल्ट मिलेगा वो भी तो मायने रखता है। तो one by three into three और रूट थ्री हो जाएगा, तो three into three into root three. तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, अगर हम वन बाई थ्री को बाहर कर देते हैं हमें अंदर में क्या रखना होगा, वन बाई रूट थ्री। अब इसका क्या करेंगे कि हमें तीन इंटू तीन और बाई रूट थ्री बच जाए, तो अगर हम इसका स्क्वायर कर देते हैं और यहाँ पर रूट थ्री करना होगा हमें, नहीं सॉरी, अब अगला जो है वो आपका क्या है, तो प्लस वन बाई फाइव है, तो यहाँ पर वन मिनट थ्री करना होगा, क्योंकि आप देखिए हमारा जो वैल्यू है वो थीटा के फॉर्मेट में क्या है, एक्स, अगर हम टेन इनवर्स एक्स निकालना चाहें तो एक्स माइनस, देखिए यहाँ पर एक्स माइनस एक्स क्यूब यही ना है, by three plus x five है। तो ना अब हम यहाँ पर ये स्क्वायर ना करके क्यूब करते हैं, तो क्यूब करते हैं तो यहाँ से आपका थ्री रूट थ्री आ जाएगा और ये थ्री हो गया, तो थ्री रूट थ्री यानी रूट थ्री तो हमने बाहर निकाल लिया तो वो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि हमें यही रिजल्ट मिलेगा। अब वन बाई फाइव करेंगे, अब यहाँ पर क्या करना होगा, तो वन बाई रूट फाइव का पावर फाइव करना होगा, तो हमें रूट रूट थ्री तीन का स्क्वायर है ना, तो अगर हम रूट फाइव का रूट थ्री का पावर फाइव कर दें, थोड़ा सा यहाँ पर कंसिक्वेंसली समझना है, वन बाई फाइव जो था, अब थ्री का स्क्वायर था उसको हमने रूट में कन्वर्ट किया, तो रूट थ्री का पावर अगर हम फोर कर देते हैं तो थ्री स्क्वायर आ गया, लेकिन हम एक रूट थ्री बाहर भी किए इसलिए फाइव कर दिए। अब now minus one by seven हो जाएगा into one upon root three का पावर कितना करना होगा, सेवन करना होगा, तभी जो है वो हमारा आ, ये रिजल्ट आएगा, है ना। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस लिखने में तो गलती नहीं ना हुआ है, हाँ बेशक हुआ है, यहाँ पर थ्री होगा क्योंकि ये भी बढ़ेगा थ्री, फिर यहाँ पर फोर हो जाएगा, थ्री का पावर में भी जो है वो इंक्रीजमेंट होना चाहिए, इन पर आपको फोकस करना है। अब यहाँ पर plus dot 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 to infinite कर देते हैं। अब नाउ अब देखिए यहाँ पर इस पोजीशन पर जो होता है वो थीटा होता है, तो रूट थ्री इंटू रूट थ्री इंटू और ten one by root three, tan inverse x जो हम लोग पढ़ें तो यहाँ पर tan inverse one by root three हो गया। अब now root three into one by root three का वैल्यू टेन इनवर्स में, अगर टेन इनवर्स थीटा किस मान के लिए वन बाई रूट थ्री आता है, तो अगर हम देखें तो वो पाई बाई सिक्स के लिए आता है, है ना, टेन तीस degree one by root three होता है। तो यानी कि हमारा जो यहाँ पर रिजल्ट आ गया वो पाई यानी root three pi upon six, option number जो है आपका बी करेक्ट है। देखिए एक बार पुनः इसे आप समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए इनमें कन्फ्यूजन्स कहाँ होते हैं, तो जब हम इनको अरेंज करते हैं, जो भी हमें सीरीज दिया हुआ होता है वो हमें एक सीक्वेंस में दिए हुए हो, ही होते हैं, लेकिन हमें उसको कन्वर्ट करने की आवश्यकता होती है ग्रेगरी सीरीज के अंतर्गत। तो उसमें हमें कुछ सोचना होता है, कुछ जो है वो चीज़ों को करना होता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि अगर हम रूट थ्री को बाहर कर पाते हैं तो हमें थीटा, फिर थीटा क्यूब, थीटा फाइव यानी theta raise to the power five, तो इन फॉर्मेट में ये जो है वो सीरीज आ जा रहा है। तो हमने रूट थ्री को बाहर किया तो ये वन था तो वन बाई रूट थ्री हो गया। अब यहाँ पर वन बाई थ्री को तो हमने एज इट इज़ रहने दिया, क्योंकि हमारा जो थीटा होता है, या फिर हम इस तरह से कर सकते हैं टेन इनवर्स एक्स जो होता है ये इक्वल होता है किसके, x minus one by three x cube plus one by five x raise to the power five dot dot dot. हमने वन बाई थ्री को एज इट इज़ रहने दिया, लेकिन वन बाई रूट थ्री का पावर अगर थ्री करते हैं तो हमें यही रिजल्ट आ जा रहा था।
अब देख लीजिए थ्री रूट थ्री का क्यूब क्या होगा, थ्री इंटू रूट थ्री, तो रूट थ्री बाहर हो गया एक, और यहाँ पर दो बचा ही रह गया। तो उसी ने हमने one by three, one by five, one by seven को एज इट इज रखा, एंड देन जो क्यूब फाइव पावर सेवन इनमें हमने वन बाई रूट थ्री कर दिया। तो हमें यहाँ से एक्स का वैल्यू मालूम हो गया, एक्स का वैल्यू जो है वो आपका आ गया वन बाई रूट थ्री, तो tan inverse one by root three pi by six होता है, तो देन हमारा answer will be root three pi by six. चलिए दूसरे क्वेश्चन में आते हैं, इसमें आप आसानी से यानी कि अच्छे से सोचिए। इवेल्युएट दिस, यहाँ पर भी एक आपको सीरीज इनफाइनाइट सीरीज दिया गया है और इस सीरीज को इवेल्युएट करने के लिए कहा जा रहा है, और आपके पास ऑप्शंस है pi, pi by two, pi by four या पाई बाई सिक्स। तो अब देखिए अगर आप ऑप्शन से चलते हैं तो धोखा खा खा जाइएगा, क्योंकि अभी हमने पाई बाई फोर का जो है वो वैल्यू क्या बताया था, one minus one by three plus one by seven, sorry one by five minus one by seven plus one by nine minus one by eleven. लेकिन यहाँ पर हम अगर इस चीज़ को देखते हैं तो यहाँ पर हमें नहीं दिख रहा है। हम क्या करेंगे कि इसे, इस सीरीज़ को पहले सबसे पहले हम विजुअलाइज करेंगे, विजुअलाइज करने के उपरांत जो है हम काम करेंगे। तो देखिए अगर हम देखें यहाँ पर तीन है, तीन का स्क्वायर है, फिर तीन का पावर फाइव है एंड सो ऑन, तो यानी कि ये तीन के जा रहे हैं फॉर्मेट में, बाकी यहाँ पर वन है, वन बाई थ्री है, वन बाई फाइव है। तो चलिए यहाँ तक तो बात समझ में आई कि हम अगर इनको साथ में लेकर चलें तो हमें एक सेपरेट रिजल्ट आएगा, और दूसरा कि हम इनको साथ में लेकर चलेंगे, क्योंकि ये सेवेंस के ही सिक्वेंसली आगे मूव कर रहे हैं। तो अब नाउ पहले वाले केस को हम देखते हैं, टू बाई थ्री प्लस यहाँ पर माइनस हो जाएगा क्योंकि माइनस है, minus one by three into और टू अपॉन थ्री का स्क्वायर, फिर plus one by five into two upon three का square and then dot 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 to infinite हो जाएगा। ये हमारा पहला केस आ गया। अब यहाँ पर देखिए प्लस है तो प्लस कर दिए और यहाँ से हमारा वन बाई सेवन आ गया और ये minus one by three into one by seven का क्यूब और plus one by five into one by seven raise to the power five minus dot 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 to infinite, ये भी आया। अब नाउ ये हमारा दो जो है वो अलग अलग इनफाइनाइट सीरीज प्राप्त हो गए। अब इनका सम हमें बताना है, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि सबसे पहले दो को बाहर कर लेते हैं, क्योंकि दो जो हमारा ऊपर में है वो कुछ कुछ कंडम कर रहा है। हम क्या करेंगे, दो बाहर कर देंगे, तो दो बाहर करते हैं तो यहाँ पर वन बाई थ्री माइनस यहाँ से one by three into one by three का स्क्वायर हो जाएगा, फिर plus one by five into one by three का पावर फाइव, यहाँ पर फाइव होगा, ये थ्री के पावर फाइव है और plus dot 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 to infinite. कुछ कुछ आप लोगों को अब दिखने लगा होगा, ठीक है, इन्हें कोई दिक्कत नहीं है, नहीं दिख रहा है तब पर भी हम दिखाएंगे। अब यहाँ पर क्या है, वन बाई सेवन है, minus one by three into one by seven का होल पावर हम थ्री कर सकते हैं, प्लस वन बाई फाइव है इंटू वन बाई सेवन का होल पावर फाइव कर सकते हैं, कोई मैटर नहीं वो करेगा, तो इनफाइनाइट। तो अब देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का हम अगर देखें तो ये ऑलरेडी हमारा ग्रेगरी सीरीज में आ गया है और इसका वैल्यू और थीटा जो है वो आपका वन बाई सेवन है, तो यहाँ से आपका टेन थीटा जो होगा यानी tan inverse one by seven आ गया, क्योंकि थीटा एक्स जो है वन बाई सेवन है। अब नाउ यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखिए अभी जस्ट हमने पीछे आपके साथ डिस्कस किया कि अगर वन बाई थ्री हो, one by three into one by three का स्क्वायर हो तो हम इसमें क्या करेंगे कि टू बाहर है ही, यहाँ पर रूट थ्री को बाहर कर देंगे तो यहाँ से आपका आ जाएगा वन बाई, यहाँ पर वन बाई थ्री आ रहा है, पीछे वाले में एक बार देख लीजिए, यहाँ पर जो था आपका वन था सिर्फ, ये यहाँ पर डिफरेंसेस आ रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर हम सबसे पहले इसको देख लेते हैं, यहाँ पर बचेगा क्या, और इसको हम इरेज कर देते हैं पहले। तो यहाँ पर बचा हमारा ये term one by three minus one by three into one by three का स्क्वायर। तो अब यहाँ पर हमें कुछ तो करना नहीं है, ये भी आपका आसान ही बन गया है, क्योंकि अब देखिए यहाँ पर थीटा की जगह वन बाई थ्री है, फिर one by three into one by three का स्क्वायर है, तो इसको भी हम वन बाई थ्री का होल स्क्वायर कर सकते हैं। हमें पीछे वाले में अब जाना ही नहीं है, पीछे वाला का कुछ अलग ही क्वेश्चन था। ये वाला के लिए हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, थीटा जो है वो वन बाई थ्री है, तो हम डायरेक्ट यहाँ पर टू इंटू और tan inverse one by three कर सकते हैं, जाएगा ना। तो हमारा इसका पूरा वैल्यू यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो वैल्यू आ गया वह tan inverse one by three और यहाँ यानी two into tan inverse one by three और ये वाला पार्ट का tan inverse one by seven आ गया। अब नाउ इनको सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले टू टेन थीटा को अगर हम सॉल्व करें तो क्या रिजल्ट आएगा, तो यहाँ से आ जाएगा आपका tan inverse tan inverse into two into theta one by three upon one minus theta square यानी वन बटा नाइन ये होगा, क्योंकि आप टेन टू थीटा का वैल्यू जानते हैं यानी टू टेन थीटा, तो यहाँ पर टू थीटा या फिर two x upon one minus theta square होता है। उसी फॉर्म में हमने इसको तोड़ दिया तो यहाँ से ये रिजल्ट कितना आ जाएगा, तो tan inverse और two by three into nine minus one eight by nine, two by three into nine by eight. Fourth बट्टा को हमने ऊपर कर दिया नाइन को, यहाँ से तीन बार में कट जाएगा और ये चार बार में, तो यहाँ से आगे आपका ये वाला पार्ट हमारा एज it is है ही, ठीक है, ये वाला पार्ट हमारा एज it is है। तो यहाँ से अब देखिए इसका वैल्यू जो है वो आपका आ गया टेन इनवर्स और थ्री बटा फोर और प्लस टेन इनवर्स वन बटा सेवन ना आया ना। अब now tan theta one plus tan theta two का वैल्यू क्या होता है, तो tan theta one into tan theta tan theta two का वैल्यू जो है वो आपका tan inverse theta one plus theta two upon one minus theta one into theta two हो गया ये। अब इसी को सॉल्व कर दीजिए, तो सॉल्व करने पर देखिए क्या आता है आप लोगों का। <clears throat> तो यहाँ से देखिए सॉल्व करते हैं तो टेन इनवर्स तो रहेगा ही रहेगा और one three by four plus one by seven, तो नीचे क्या सत चौक अट्ठाईस हो गया, और अट्ठाईस सत्रह इक्कीस और चार पच्चीस, ऊपर में पच्चीस बचेगा और नीचे में अट्ठाईस बचेगा। गुणा कर देते हैं। अब देखिए सत चौक अट्ठाईस, ये नीचे का पार्ट जो है वो अट्ठाईस आएगा, तो हम ऊपर में फोर्थ बटा वो कर देते हैं, अट्ठाईस माइनस तीन करेंगे तो पच्चीस आएगा, तो पच्चीस यहाँ पर कर दिए। अब नाउ ये पच्चीस और ये पच्चीस कैंसिल हो जाएगा, ये अट्ठाईस और अट्ठाईस कैंसिल हो गया, यानी बचा क्या हमारा टेन यूनिवर्स वन बचा। और ये टेन यूनिवर्स वन क्या होता है, पाई बाई फोर होता है। ठीक है, टेन यूनिवर्स वन क्या होता है, पाई बाई फोर, नीचे में नहीं दिख रहा है, हम यहाँ पर लिख देते हैं। यहाँ से ये जो टेन यूनिवर्स जो आया वह पच्चीस बटा अट्ठाईस गुना पच्चीस बटा पच्चीस आया, अट्ठाईस बटा पच्चीस, तो पच्चीस पच्चीस और अट्ठाईस अट्ठाईस कैंसिल हो गया, तो यहाँ से बचा आपका क्या टेन इनवर्स वन, तो टेन इनवर्स वन जो है वो वन होता है, सॉरी टेन इनवर्स वन जो है वो पाई बाई फोर होता है, तो यहाँ से आपका पाई बाई फोर आंसर हो जाएगा। तो करेक्ट यहाँ पर आपका ऑप्शन सी है। देखिए कितना बारीकी से आपको देखना है। तो देखिए अब ये चीज़ें जब आपको बताई गई तब आपके दिमाग में सेटल हो गया। जब आप एग्जाम में इस क्वेश्चंस को अगर देखते हैं और सॉल्व कीजिएगा तो इतना टाइम नहीं लगेगा, आप डायरेक्ट हिट कीजिएगा यहाँ पर और सीधे आप यहाँ पर पहुँच जाइएगा। हमें दो चीज़ें यहाँ से मिल गए, अब बाकी इसमें पुट करके हम आसानी से आंसर कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन देखते हैं जो कि आपके स्क्रीन पर है। One upon one by three plus one upon seven into nine and then one upon eleven into thirteen plus dot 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 to unfinite, infinite है। अब यहाँ पर बताइए कि हम कैसे इसको सॉल्व करें, इसका वैल्यू क्या होगा। चार ऑप्शन है, one minus two, One by two minus one by eight pi, यानी half minus pi by four, half minus pi by three, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अब सबसे पहले तो हमें इसको ऐसे वे में सोचना है कि हम इस से ग्रेगरी सीरीज तक पहुंच सकें। तो आखिर हम कैसे सोचें या फिर कैसे हम काम करें। इनमें देखिए, हम अगर दो का डिफरेंसेस सभी में आ रहे हैं तो हम क्यों ना one by three minus one by five करते हैं, ठीक है, one by three minus one by five करते हैं तो हमारा आंसर वही आएगा, one by two by three into five आएगा। तो हम टू को क्या करते हैं, बाहर कर लेते हैं, या फिर हम आ, क्या करते हैं कि इनमें वन बाई टू को अगर हम आ, यहाँ पर करते हैं तो हम ऊपर में two upon three into five कर देते हैं। अभी हमने जो कॉन्सेप्ट बताया कि अगर हम one by three into one by five को one by three minus one by five करते हैं तो हमें ऊपर में जो है वो दो प्राप्त होगा और नीचे में तीन इंटू पाँच प्राप्त होगा। तो जब ऊपर में दो प्राप्त हो रहा है तो हम दो से क्यों ना डिवाइड कर दें, हम इक्विवेलेंट में आ गए। हम अगर इतना करते हैं तो हम यहीं पर आ रहे हैं, हमने तो डिवाइड किया दो से तो मल्टीप्लाई भी दो से कर दिया, तो कोई अंतर मैथ में नहीं पड़ने वाला है। अब यहाँ पर plus again two by seven into nine हो जाएगा, plus two by eleven into thirteen. अब देखिए हम चीज़ों को वही किए हैं, लेकिन अब हमारे लिए थोड़ा सा ये सहूलियत हो गई कि अब हम इसको बाइफर्केट कर सकते हैं। बाइफर्केट कैसे करेंगे तो देखिए ये वन बाई टू हो गया इंटू, अब इनको हम डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, one by three minus one by five कर सकते हैं, तो कोई आपको तकलीफ तो नहीं होना चाहिए, है ना। जैसे कि तीन और पाँच यही हो जाएगा, फाइव फाइव माइनस थ्री, तो फाइव माइनस थ्री टू आएगा, तो हमारा यही रिजल्ट आ जाएगा। फिर यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, one by seven minus one by nine, फिर plus one by eleven minus one by thirteen, dot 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 to infinite. तो कुछ कुछ आपको लोगों को दिखने लगा होगा अब, है ना, कुछ कुछ आप लोगों को यहाँ पर दिखने लगा होगा। अब क्या दिखने लगा होगा, तो यहाँ से तो हमारा मैच करने लगा सर, है ना। अगर वन बाई थ्री के जगह पर अगर वन हो जाए तो हम क्या करते हैं कि एक को बढ़ा देते हैं और एक को घटा देते हैं। यहाँ पर वन कर दिए, वन अगर ऐड कर रहे हैं तो वन को घटाना भी होगा, ठीक है। वन को अगर ऐड कर रहे हैं तो वन को हम घटा भी दे रहे हैं, तो वन को अगर घटा रहे हैं तो हम बाकी चीज़ों को एज इट इज लिख सकते हैं, वन बाई थ्री प्लस one by five minus one by seven. देखिए यहाँ पर साइन चेंज हो रहा है, गौर से देखिएगा, हम अपने लक्ष्य के करीब हैं क्योंकि हम जो लिख रहे हैं स्टेप वो ग्रेगोरी सीरीज के तहत ही लिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, हमें इतना ही मालूम था, लेकिन हमको स्टार्टिंग करना था वन से, लेकिन आ, हाँ वन से किए तो वन के बाद जो टर्म आएगा वो माइनस में होगा। तो हमने वही किया कि जब हम वन को वन से घटा दिए तो मैथ में तो कोई अंतर नहीं पड़ेगा, उसका वैल्यू तो हमारा वही आएगा जो पहले से आ रहा था। तो अब यहाँ पर क्योंकि माइनस जब हम बाहर किए हैं तो अब यह अंदर का जो साइन है, जैसे यहाँ पर माइनस था ये सॉरी यहाँ पर प्लस था तो ये माइनस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस था तो ये प्लस हो गया, यहाँ पर प्लस है तो माइनस हो गया, अब यहाँ पर प्लस है ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा वन बाई नाइन, फिर minus one by eleven dot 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 to infinite हो गया। अब नाउ यहाँ से वन बाई टू आ गया और ये वन माइनस वन माइनस, अब टेन क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू तो आप लोगों ने अभी देखा ही। यहाँ पर देखिए आप पाई बाई फोर बताया ना, अगर टेन थीटा यानी थीटा के जगह पर अगर पाई बाई फोर कर दें, हम स्पेशल केसेस में देखिए यहाँ पर दिखाए थे अभी, ये वाला टर्म देखिए यहाँ पर पाई बाई फोर सेम चीज़ हमने ले आया ना, हम आ, इतना के जगह पर पूरा जो है वो हमने पाई बाई फोर पुट कर दिया, तो यहाँ पर देखिए आपका one minus pi by four हो गया। तो यहाँ से इसको सॉल्व करते हैं one by two minus pi by eight, तो ये आंसर होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, ए नंबर करेक्ट है। तो इस तरह से हम लोगों ने यहाँ पर ग्रेगोरी सीरीज और उससे संबंधित क्वेश्चंस को देखा। तो जब भी अगर सीरीज में, और ये जो अभी हमने क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए काफ़ी महत्वपूर्ण है, और ग्रेगोरी सीरीज से एक से दो क्वेश्चंस आसानी से ला सकते हैं, यानी आते ही हैं और उनको आप आसानी से सॉल्व करके मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं। तो ये आज हम लोगों ने ग्रेगोरी सीरीज पढ़ा। अगर किन्हीं का कोई डाउट्स हो या फिर कुछ पूछना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शंस में। तो चलिए आज के सेशंस को हम लोग यहीं पे रखते हैं। और हाँ, जो कंप्लीट कोर्सेस में ज्वाइन करना चाहते हैं।
झारखंड सहायक आचार्य परीक्षा six to eight math science के जो कंप्लीट कोर्सेज में ज्वाइन करना चाहते हैं, आप स्वरूप लर्निंग ऐप के तहत आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी जो six to eight math science का जो कोर्स का फ़ी पड़ रहा है वो छः हज़ार आठ सौ रुपये ऑफ़र फ़ी है। एक्चुअल फ़ी तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन अभी जो है वो छः हज़ार आठ सौ रुपये पड़ रहे हैं। और इन कोर्सेज में ज्वाइन करने के लिए Swaroop learning app Google Play से आप डाउनलोड कर लें या फिर ऑलरेडी डाउनलोडेड है तो आप एप्लीकेशंस को खोलकर स्टोर में जाइए। स्टोर में जाने के उपरांत जो है आपको कोर्स में जाना है, जिसमें सहायक आचार्य पर क्लिक कीजिए। सहायक आचार्य पर क्लिक करने के बाद आपको सीक्वेंस वाइज जो है वो कोर्सेज दिखेंगे और मैथ साइंस जो दिखेगा उस पर क्लिक करके आपको परचेज कर लेना है, या फिर आपकी स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है उन नंबरों पर कांटेक्ट करने और सारी जानकारियाँ और आप इसके थ्रू भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इनमें आपको क्या होगा कि फ़ोनपे या फिर गूगल पे नंबर प्रोवाइड किया जाएगा, उस पर आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिए, आपका रजिस्ट्रेशन हो ये प्रोसेस है। बाकी जो वन टू फाइव और सिक्स टू एट में अदर कोर्सेज जो लेना चाहते हैं, जैसे वन टू फाइव का जो अभी ऑफ़र फ़ी पड़ रहा है वो अट्ठाईस सौ रुपया पड़ रहा है। और वहीं अगर हम S S T six to eight में SST commerce भाषा टीचर की अगर बात करते हैं तो इसका भी छः हज़ार आठ सौ ही पड़ रहा है। तो इनमें इन कोर्सेज में आपको जो सिलेबस दिए गए हैं और उसके अकॉर्डिंग जो है वो सारे तैयारियां कराई जाएगी। हर एक टॉपिक का NOTES प्रोवाइड किए जाएंगे और टॉपिक वाइज जो है वो थ्री क्लासेस के साथ साथ उसका प्रैक्टिस सेशंस होगा, एमसीक्यूज आपको प्रोवाइड किए जाएंगे और टॉपिक वाइज लाइव टेस्ट भी इसमें शामिल है, यानी कि कंप्लीट जो है वो आपका कोर्स को यहाँ पर कराए जाएंगे। तो अपनी सफलता सुनिश्चित करने के लिए आप जुड़ें और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। तो आज के लिए इतना ही, पुनः मिलते हैं अगले सेशंस में। Thank you all of you.